असलाव अलेकिन दोस्तों आज हम बात करेंगे Mysterious Facts of Kaaba के बारे में Kaaba जिसे The House of Allah भी कहा जाता है And is one of the holiest sites In the religion Islam ये one of the most important masjid है और इसे Masjid al-Ahram कहा जाता है जो के मक्का सौदी अरब में है यहाँ पे लोग दुनिया के हर कोने से आते हैं उम्रा हच करने के लिए तो दोस्तों Kaaba के बारे में आप लोग कितना जानते हैं इसके कुछ Mysterious Facts और कुछ Amazing Facts है जो आपको इस वीडियो में बताएंगे लाहु अक्बर लाहु अक्बर लाहु अक्बर ला इलाह इलाह इलाहु दोस्तों क्या आपको पता है के पहले के वक्त में Kaaba के दो दर्वाजे हुआ करते थे एक से इंटर करते थे और दूसरे तरफ से एकजट और Kaaba में एक विंडो भी हुआ करता था माँ लेटर अन सिर्फ एक एंटरेंस से ही एंटरी और एकजट कर दिया गया और 1979 में जब काबा का डूर बनाया गया था तो तकरीबन 300 कीलो गोल्ड यूस करे थे और इससे पहले वो सिल्वर में हुआ करता था दोस्तों के आपको मालुम है काबा सिचुएटेड है दे वैले आफ मक्का में तो जबी भी बारिश हुआ करती थी यहां पे स्टैग्नेंट वाटर जमा हुआ करता था क्योंकि उतना डेविलप नहीं था पहले के वख में जितना आज है मगर बारिश हो या धूब ये मुस्लिम्स को नहीं रोकती उनके उम्रा या हच करने से एक मश्यूर फोटो थी जो की 1941 में कैफचर हुई थी ये पिक्चर तकरीबन 77 एर्स पुरानी है जिदर आप एक शक्स को देखेंगे कि वह स्विम कर रहा है और उसके कुछ चंद दोस्त काबे के दरवाजे के पास बैठे हुए है आप लोग मानेंगे नहीं इतनी जादा बारिश होने के बाद भी लोग उनका तवाफ कंटीनी कर देते हैं आज आपके पास मीडिया है सोशल मीडिया है टीवी है तो इसकी वज़े से कभी डॉक्यमेंटरी हो जाती है या अगर आप आप आउनलाइन इमेजेस देखते तो आपको काबा का इंटीरियर मिलता है जिदर तीन पिलर है मगर पहले के जमाने में लोग सोशते थे कि काबा अंदर से दिखता कसा है इसके अंदर क्या चीज़े हैं चंद नॉन बिलिवर्स तो ये भी बोलते थे कि काबी के अंदर आइडल्स रखे वे हैं और इन काबी के अंदर आइडल्स रखते वे हैं मुसल्मान तवाफ कर रहे हैं या उनकी इबादत कर रहे हैं तो लेटर ओन मीडिया की मदद से कावे के अंदर का फिलमाएं पिक्चर्स लिए और यही पूरे दुनिया में पहले के अंदर से कावत अला दिखता कैसा है। तो देखो बहुत जमान है पहले से ही ना कुछ ना कुछ अफ़वा खिलाते ही रहते हैं यह लोग। आप देख सकते हैं। और जबी भी विई पी या डेलिगेट्स आते हैं कावत उला के अंदर जाने के लिए तो यही फैमिली के हैड़ आते हैं चावी लेकर और ऑपन करते हैं। उसके बाद लोग इंड में एंट्री करते हैं और एक्जेट करने गाद काबत अल्ला के डूर को लॉक करके ये चाबी वापस समाल के रखते हैं और दोस्तों क्या आप लोग को पता है कि जिस प्लेस पे काबत अल्ला सिच्वेटेड़ है वहीं उपर सेवन स्काइस के उपर एक और एक काबत अल्ला है और उसका नाम है बैत अल्मामूर इसके पीछे कई सारे हदीस और वाखिये है अगर आप चाहे तो इन्हें पढ़ सकते हो हदीस की किताब में और दोस्तों क्या आप लोग को पता है कि ओरिजिनल शेप काबत अल्ला का रेक्टैंगिलर था मगर लेटर ओन इसके ओपर धेर सारे रेनुवेशन होते गए स्टोन पारडाइस से आया था और ये भी कहा जाता है कि ये जिसको आज आप हजर एसवत कहते हैं ये दूद से जादा सफेद था मगर लोगों के सिंज ये कंज्यूम करते करते ब्लैक हो गया है और दोस्तों कि आपको पता है कि ये स्टोन को चुराया भी गया था पर्शि ले ऊमें Abbasert Caliphate इसे वापस लिए और जब वह ये ब्लैक स्टोन को वापस लिए थे ये चोरों से तो इसके कई तुक्ड़े हो गे थे का जाता है इसके कमस कम तीन तुकड़े हुए थे और इसे जॉइन करने के लिए स्पेशल मेटल को गला के इसे जुड़ाया गया था और का जाता है अभी भी उस स्टोन में से कुछ चंद पीसे मिसिंग है क्योंकि वो लोग उसे ब्रेक करें तो एक तरीख से चुरा चुरा हो गया था मगर स्टिल डिबेटेबल बाज लोग बोलते नहीं भाई वो फतर को कभी तोड़ा नी जा सकता कभी मगर इसा हिस्ट्री में हुआ था कि उसे चुरा चुरा के लेगे घ горते तो दोस्तों इतने सारे ऐग annex हा हमारे इस वीडियो को लेगा आप लोग क्या ज़ादा mysterious, unsolved mysteries में भी interest रखते हैं, mysterious facts में भी रखते हैं, तो मैं आपको एक audio book recommend करूँगा, जिसका नाम है Unsolved Mysteries of India, इस book में धेड़ सारे unsolved mysteries हैं, इंडिया के, और ये audio book आपको available मिलेगी KUKO FM पे, KUKO FM इंडिया का leading audiobook platform है जिसके उपर धेड़ सारे non-fiction content है, और thousand plus hours की content library है जिया दोस्तों, इसके आपको धेड़ सारे audio books, book summaries मिलेंगे जैसे, knowledgeable row factual row, mysterious row और दोस्तों, KUKO FM पे audio books available है, धेड़ सारे regional languages में, तो आपको इसके अंदर बिल्कुल भी language barrier नहीं है हमारे viewers के लिए एक बहुत special offer है कि अगर आप code use करेंगे April 50, तो आपको exclusive 50% का discount मिलेगा, मतलब कि आपको knowledge unlock होगी वो भी सिर्फ rupees 199 में जिसका असली दाम है 399 और ये offer सिर्फ और सिर्फ 27th April से लेके 1st May तक है, तो जल्दी जो grab करो ऐसे, धेड़ सारे audio books सुनो unsolved mysteries के बारे में जानो knowledge unlock करो, अपनी personality develop करो, वो भी on the go पे सिर्फ earphones लगा कर या speaker पर सुनकर और अपनी जिन्दगी ट्रांसफर्म करो audio learning से, कुको FM पर इनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे description में, जल्दी जाओ, चेक आउट करो इने अभी कावत अला की cleaning कमस कम दो बार होती है साल में और ये ceremony क्लीनिंग की हकर होती है, 30 दिन पहले हद से और 30 दिन पहले रमजान से कावत अला के अपर जो cloth है उसे खिस्वा करते हैं, आप लोग तो black और golden में एक cloth देखेंगे, मगर इससे पहले ये धेड़ सारे colors में हुआ करता था जैसे green, red और white आज के ओख में खिस्वा pure silk से बनाया गया है और इसके अपर खुरानिक versus pure gold threat में लिखे जाते हैं कमस कम ये खिस्वा का cloth कहा जाता है कि 6 million dollars तका cost करता है और इसके अपर खुरानिक versus सीने के लिए special लोग है और हर साल 9 जिलहज़ा को फजर की नमास के आद ये पुराना खिस्वा चेंज होता है पहले के वक में काबा क्या दरवाज़ा दो बार खुला जाता था दिन में मगर सिंस इतना जादा पॉपिलेट होगी अरिया तो special VIPs ये delegates आने के बाद ही इस दरवाज़े को खुल जाता है और कि आपने गोर किया कि कभी काबत लोग के ओपर planes ट्रावल नहीं करते इसके दो रीजन से एक चीज़ spiritual side as part of respect दूसरी चीज़ ये कहते है कि magnetic attraction जो काबत लोग के अतराफ है वो बहुत ही strong है जिसके वज़े से planes को travel करना literally impossible है और दोस्तों कि आपको पता है कि पूरी दुनिया का एक golden point होता है golden ratio होता है और धेर सारे geologist ये proof किये है कि पूरी दुनिया का जो golden ratio है वो exactly मक्का और मक्का के बीच में काबत लोग का है तो काबत लोग गोल्डन रेशियो कैसा हुआ और ये बताते हैं कि universe का कोई भी हिस्सा center मान सकते हैं और actual center earth का तो उसका inner core है तो मतलब जब आपका दीन या आपकी कोई special spiritual side proof कर देती है तो ये लोग का अजम नहीं होता दोस्तों ये थे कुछ चंद mysterious amazing facts of काबा और चंद ऐसे भी है जिसमें काबत लिल्ला attack हुआ था और कुछ लोग अपने आपको इमाम मदी करके लोगों से लड़ लिये थे फिर later on सौदी गवर्मेंट पाकिस्तानी आर्मी को बुला कर उन लोगों को हटाई थी इसके बारे में भी एक detail वीडियो अगर आप चेक आउट नहीं करें तो when kaba was attack वाली वीडियो आप चेक आउट कर सकते हो tbv knowledge and truth के हमारे चैनल पर तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको पसंदा तो प्लीज ज़्याद ज़्याद शेयर करें whatsapp, facebook के groups में, instagram पर फिर आएंगे जब नई वीडियो के साथ कोई भी आप अगर वीडियो देखना चाते हों तो ज़रूर कमेंट करके नीचे बताए हम उससे cover up करेंगे सब्स्ट्राइब करेंगे ज़्याद हमारे चैनल को दूआ में आद रखिया हमें तिल देन टेक केरेंगे और सी यू सुन अल्लाहाँ